RSS ने और BJP ने और खास्तोर से नरेंद्र मोदी जी ने जो strategy बनाई है उसका foundation क्या है उसकी नीव क्या है सबसे पहले ये समझना है नरेंद्र मोदी जी ने जैसे अदानी जी की monopoly है ports पर, infrastructure पर, defense में वैसे नरेंद्र मोदी जी ने political finance की monopoly बनाई है कैसे बनाई है ED, CBI, income tax department का प्रयोग करके अगर आप bond schemes को देखें तो उसमें साफ दिख जाता है कि नरेंद्र मोदी जी ने BJP ने एक प्रकार से political funding, extortion से, घंकी से, pressure से बनाई है जो भी भरष्ट हैं, वो सब BJP में जा रहे हैं, उसका कारण है, क्योंकि नरेंद्र मोदी जी चाहते हैं कि political finance की monopoly उनके हातों में है अब हमेरे bank account बंद कर दिये, ये manifesto congress party ने नहीं बनाया है, ये manifesto हिंदुस्तान की जनता ने बनाया है हमने सिरफ इसको लिखा है, नरेंद्र मोदी, ED, CBI, इन institutions को capture करके financially monopoly बना रहे हैं, सारा का सारा information, किस से extortion किया है, किसको contract दिया है, contract देने के बाद उसने कितना पैसा दिया है, वो पूरी blueprint, पूरी की पूरी blueprint, electoral bonds में लिखी हुए है, तो नरेंद्र मोदी जी ने आज नहीं तो कल, opposition को पूरी charge sheet, proof sheet, electoral bonds के तुरू पकड़ा दी है, तो इसलिए थोड़ा terror हो रहा है उनको, इसलिए नंबर निकला है 400 पार, बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे, कि ये normal चुनाव नहीं है, ये लोकतंत्र को बचाने का, सम्विधान को बचाने का चुनाव है, और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है, आप देख रहे हैं, देश लाइव, देश की आवाज, ये जो चुनाव है, ये लोकतंत्र को और सम्विधान को बचाने का चुनाव है, एक तरफ NDA, नरेंद्र मोदी जी, जो constitution पर आक्रमन कर रहे हैं, लोकतंत्र पर आक्रमन कर रहे हैं, institutions को capture कर रहे हैं, और दूसरी तरफ, India Alliance, जो constitution की रक्षा करता है, लोकतंत्र की रक्षा करता है, तो ये चुनाव इन दोनों forces के बीच में हैं, आरुन कुमार सिंग, मेरा सवाल राहूल जी आपसे है, राहूल जी, हलो, राहूल सर, राहूल जी, सीधे, सीधे, इधर, फ्रंट, फ्रंट, सवाल आपसे ये है, कि 2014 बे जैसे ही मोधी सरकार आई थी, आपने एक बयान दिया था, और आपने ये कहा था, कि देखते जाये, धीरे-धीरे, ये कंस्टिशुशनल इंस्टिशूशन्स जितने भी हैं देश पे, उस पे आरेसेस और बीजेपी का कबजा हो जाएगा, अब आप ये कह रहे हैं कि हो चुका है, और आप कह रहे हैं कि हम कानून भी लाएंगे, क्या आपको ऐसा नहीं लगता राहूल जी कि ये जब आप करेंगे, तब बीजेपी आपके उपर ये आरोप लगाएगी कि चुकि केसेज जो है, या पूस्ताच बिपक्ष के नेताओं से जादा हुई, इसलिए ये प्रतिक्रिया में लाया गया, रिक्सेनरी लॉज अमें सबसे पहले, ये समझना होगा, कि हिंदुस्तान के राजनेतिक स्ट्रक्चर में हो क्या रहा है, आरेसेस ने और बीजेपी ने और खास्तोर से नरेंदर मोदी जी ने जो स्ट्राटिजी बनाई है, उसका फाउंडेशन क्या है, उसकी नीव क्या है, सबसे पहले ये समझना है, नरेंदर मोदी जी ने, जैसे अदानी जी की मनोपली है, पोर्ट्स पर, इंफ्रस्ट्रक्चर पर, डिफेंस में, वैसे नरेंदर मोदी जी ने पुलिटिकल फाइनस की मनोपली बनाई है, कैसे बनाई है, ED, CBI, Income Tax Department का प्रयोग करके, अगर आप बॉन्ड स्कीम्स को देखें, तो उसमें साफ दिख जाता है, कि नरेंदर मोदी जी ने, BJP ने, एक प्रकार से, पुलिटिकल फंडिंग, एक्स्टोर्शन से, धमकी से, प्रेशर से, बनाई है, खारगे जी ने कहा, जो भी भरष्ट हैं, वो सब BJP में जा रहे हैं, उसका कारण है, क्यूंकि, नरेंदर मोदी जी चाहते हैं, कि पुलिटिकल फाइन्स की मोनोपिली, उनके हातों में हूँ, अब हमेरे बैंक अकाउंट बंद कर दिये, हमारे पास, ओरिजिनल रास्ता जो था, वो ही हमारा रास्ता है, हम जनता के साथ जाकर, मिलकर, उनके लिए लड़ते हैं, यह जो मैनिफेस्टो बना है, यह मैनिफेस्टो, कॉंग्रेस पार्टी ने नहीं बनाया है, यह मैनिफेस्टो हिंदुस्तान की जनता ने बनाया है, हमने सिर्फ इसको लिखा है, ठीक है, और हमने सिर्फ इसको लिखा है, जो किसानों ने हमें बताया, खारगे जी को बताया, मुझे बताया, बाकी नेताओं को बताया, वो हमने लिखा है, चाहे वो रोजगार की बात हो चाहे वो contract labor की बात हो हजारों लोगों से बात करके हमने ये हिंदुस्तान की आवाज है ये लिखे है मगर जो राजनेति में आज हो रहा है वो clear है कि सब parties को नरेंद्र मोदी ED, CBI इन इन्स्टिटिटिशन्स को capture करके financially monopoly बना रहे हैं अपने और चुनाओ के बाद reality है कि ये जो financial monopoly बड़ी interesting चीज़ है क्योंकि सारा information सारा का सारा information किस से extortion किया है किसको contract दिया है contract देने के बाद उसने कितना पैसा दिया है वो पूरी blueprint पूरी की पूरी blueprint electoral bonds में लिखी हुए तो नरेंद्र मोदी जी ने आज नहीं तो कल opposition को पूरी charge sheet proof sheet electoral bonds के तुरू पकड़ा दिये तो इसलिए थोड़ा terror हो रहा है उनको इसलिए नंबर निकला है 400 पार इसलिए ये महराष्ट्रा में हमारे नेता ले जा रहे हैं हर्याना में सब जगे हमारे नेता ले जा रहे है क्योंको इनको लग रहा है कि भाया अगर 400 पार नहीं 180 हो गई 160 हो गई 140 हो गई तो नईया पायर हो जाएगी थैंक यू राउल जी हुआ नहीं होता है राजनीती में इस दफा नरेंडर मोधी को आप कितनी बड़ी राजनीतिक चुनौती मानते हैं सर दोहजार चौबेस के चुनौव में देखिए 2019 में ये शुरू हुआ आज ये एक तरह पीक पे पहुँच गया है हिंदुस्तान के सारे institutions उनके हाथ में है political finance की monopoly उनके हाथ में है CBI, ED, income tax, EC ये सारे के सारे BJP के हाथ में है BJP के control में है तो जैसे मैंने अपने भाशन में कहा cricket match is a rigged match cricket match is not a fair match उसमें चाहे social media की बात करें आप हमारे नेताओं के opposition नेताओं के social media देख लीजिए मेरा YouTube देख लीजिए मेरा FaceTime देख लीजिए Facebook देख लीजिए Instagram देख लीजिए तो ये सारा का सारा structure controlled है, rigged है इसलिए बहुत जरूरी है कि जनता इस बात को समझे कि ये normal चुनाओं नहीं है ये लोक तंत्र को बचाने का समिधान को बचाने का चुनाओं है और इसको लड़ना और जीतना बहुत जरूरी है ये चुनाओ 2-3% 5% और बाकी हिंदुस्तान के बीच में चुनाओं है और जो बाकी हिंदुस्तान चाहता है वो इस manifesto में है और जो 2% चाहता है जो अधानी जी चाहते है वो आप उनका manifesto देख लीजिए आपको पता लग जाएगा उसमें उनकी request list पूरी के पूरी आपको मिल जाएगी थैंक यू देश और दुनिया की तमाम छोटी और बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और बेल का बटन जरूर दबाए